नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल पर स्वागत है। सबसे बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। दरअसल वन रैंक वन पेंशन जैसे बड़े मुद्दे पर बहुत ही बड़ी अपडेट निकल कर आ रही है। साथियों, आप सभी को बता दें OROP थर्ड रिवीजन अभी 4 जून को परिणाम आएंगे सभी चुनाव को, आप सभी को पता नई सरकार बनेगी और उसके तुरंत बाद जुलाई में 1 जुलाई से आपका OROP थर्ड रिवीजन लागू हो जाएगा। जी हाँ, लेकिन उससे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ कि OROP 1 और OROP 2 रिवीजन में क्या फ़र्क था और OROP थर्ड रिवीजन में क्या फ़र्क होगा, ये बिल्कुल आपकी आंखों के सामने है और मैं एक बार बता भी देता हूं दोस्तों। आंकड़े क्या कहते हैं? आंकड़े कहते हैं कि जो OROP 1 और 2 रिवीजन था उसके बीच में सेवन्थ पे कमीशन था। जी हाँ, उसके बीच में सेवन्थ पे कमीशन था। लेकिन जो OROP थर्ड सेकंड और जो OROP थर्ड रिवीजन होगा इसके बीच एट्थ पे कमीशन नहीं है, यानी कि कोई भी, भी इसके बीच कमीशन नहीं है। तो इस चीज़ को लेकर बहुत सारे पेंशन धारक घबराए हुए हैं। असल में उनको नहीं पता उनकी कितनी पेंशन बढ़ोतरी होगी, लेकिन आपको इस वीडियो में बिल्कुल बताऊंगा, लास्ट तक बने रहिएगा। कुछ अहम मुद्दों पर बातचीत करने वाले हैं। MSP का मुद्दा हो गया, उसके बाद 100% एडिशनल पेंशन के साथ PPO जारी हो गया है, वो भी दिखाएंगे। नई सरकार बनते ही OROP का फ़ायदा ये भी आपको दिखाएंगे। तो विस्तार से चर्चा करते हैं। सबसे पहले आपने देखा होगा, मैंने आपको बताया कि OROP सेकंड और OROP थर्ड रिवीजन के बीच कोई भी पे कमीशन नहीं है, तो किसको कितना फ़ायदा मिलेगा। अगर हम जवानों की बात करें, OR की बात करें, तो इनकी बेसिक पेंशन में 1500 तक बढ़ोतरी मानी जा सकती है। बिल्कुल सीधे तौर पर जो मैं आपको भी आंकड़े बता रहा हूँ, ये 95% आंकड़े बिल्कुल सही होने वाले हैं साथियों। उसके बाद जेसीओ को, जेसीओ को जो, जेसीओ जो है उनको कुछ खास फ़ायदा नहीं मिलने वाला है इस बार OROP थर्ड रिवीजन के अंतर्गत, और ऑफिसर्स को लगभग 8000 रुपये तक का फ़ायदा मिलने वाला है OROP थर्ड रिवीजन में। जो, जो हमारे साथी जवान हैं उनको बता दिया मैंने 1500 रुपये। लेकिन दोस्तों सबसे अहम मुद्दा जो मैं आपको बता रहा हूं कि सेकंड और थर्ड रिवीजन के बीच कोई पे कमीशन ना होने के कारण ऐसे कयास लगाए जा रहे हैं, अलग-अलग तरीके से भूतपूर्व सैनिक बता रहे हैं कि अब की बार पेंशन बढ़ोतरी कम होगी, कुछ नए आंकड़े शामिल किए जाएंगे, क्योंकि विस्तार रूप से चर्चा की जाएगी। अगर पे कमीशन नहीं लेकर आया गया तो पेंशन बढ़ाने का और क्या रास्ता नया लेकर आया जाएगा, ये देखने वाली बात रहेगी। उसके बाद इक्वल MSP पर सुनवाई 15,500 आई ताज़ा अपडेट, यानी कि जो 15,500 पर हमारे जितने भी जेसीओ जवान हैं वो 2018 से ही दिल्ली हाई कोर्ट के अंतर्गत लड़ाइयाँ लड़ रहे हैं। उस पर 2 तारीख को सुनवाई थी, आप सभी को पता भी होगा। उस पर एक नई तारीख है, बिल्कुल आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों, 13/5/2024 कोर्ट नंबर 263 में एक नई तारीख दी गई है इक्वल MSP को लेकर। सब चीज़ें आपके सामने एक एक करके रख रहे हैं।
वीडियो को पूरा देखिएगा, बहुत बड़ी अपडेट यहाँ पर निकल कर आई है दोस्तों। उसके साथ पेंशन में 100 प्रतिशत एडिशनल पेंशन के साथ जारी हुआ नया PPO. दोस्तों, एक हैरानी की खबर भी निकल कर आई है। हमारे एक साथी जो जेसीओ जवान इस तरीके से रिटायरमेंट हुए कि आज वो 101 साल में लग गए, यानी कि 100 साल के पूरे हो गए। और आप सभी को पता है जिस प्रकार से एज बढ़ती जाती है उस प्रकार से पेंशन भी बढ़ती जाती है, यानी कि 20 प्रतिशत पेंशन, फिर उससे ज़्यादा, उससे ज़्यादा। तो इस जो हमारा भाई जवान है, यानी कि हमसे तो बहुत ही ज़्यादा उम्र दराज है, लेकिन इनकी डेट ऑफ बर्थ 1923 की है और इनकी पेंशन अब 100 प्रतिशत बढ़ गई है, 100 साल के हो गए हैं। यानी कि इनकी बेसिक पेंशन है ग्यारह हज़ार दो सौ पिचासी, एडिशनल पेंशन इनकी लगेगी जो 100 प्रतिशत है ग्यारह हज़ार दो सौ पिचासी, और डी आर भी यानी कि इन दोनों को जुड़ के जो 50 प्रतिशत डी आर है आप सभी को पता है वो लगेगा, वो भी ग्यारह हज़ार दो सौ पिचासी, यानी कि तैंतीस हज़ार आठ सौ पचपन रुपये ये पेंशन अब प्राप्त कर पाएंगे। इनका PPO भी जारी हो गया, जैसा कि आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। तीनों हीरो में ग्यारह हज़ार दो सौ पिचासी, ग्यारह हज़ार दो सौ पिचासी, ग्यारह हज़ार दो सौ पचासी, टोटल तैंतीस हज़ार आठ सौ पचपन यहाँ पर लिखा हुआ है। उसके साथ ही दोस्तों नई सरकार बनते ही मिलेगा OROP का फ़ायदा। ये भी बहुत गंभीर मुद्दा, क्योंकि आपने देखा होगा, मैंने जैसा कि शुरुआत में बताया कि 4 जून को परिणाम घोषित होंगे, नई सरकार का गठन होगा। उसके तुरंत बाद जून के बाद जुलाई में 1 जुलाई से आपका OROP third revision लागू हो जाएगा। अब देखने वाली बात यह है कि सरकार कितना जल्दी आपको फ़ायदा देती है, आपकी पेंशन बढ़ाती है, किस हिसाब से आपकी पेंशन बढ़ाती है, ये भी देखने वाली बात होगी, क्योंकि अब की बार पे कमीशन नहीं आया है। आपकी इसके बारे में क्या राय है दोस्तों, पूरी खबर हम आपके लिए लेकर आए और इसी तरीके से विस्तार पूर्वक खबरें हम आपके लिए लेकर आते रहेंगे। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आज की वीडियो में सभी हमारे साथियों को नमस्कार।